हेलो प्यारे बच्चों, आज का टॉपिक है हमारा साम्य अवस्था। तो साम्य अवस्था क्या होती है इसको व्यवहारिक जीवन में थोड़ा सा समझिएगा, उसके बाद हम केमिकल्स कुछ रिएक्शंस की बात करते हैं। देखो बेटा, जैसे कि आपके पास वाटर है, कुछ पानी है, आपने एक पानी को यहाँ पे बर्तन में रख लिया है और आप इस पानी को हीटेड कर रहे हैं, तो क्या होता है, ये पानी उड़ना प्रारंभ कर देता है गैस की फॉर्म में या बाष्प की फॉर्म में। क्या है कि बेटा, बाष्प के रूप में ये पानी जो है ये उड़ना प्रारंभ कर देता है। इतनी बात समझ में आ रही है। और यदि ऊपर से कोई हम ढक्कन लगा दें, क्या लगा दें, ढक्कन लगा दें, तो फिर पानी क्या होता है, ये ढक्कन हमने लगा दिया है ये, ठीक है, तो ये पानी क्या होता है, टकरा करके, रिस करके, रिस करके नीचे आ जाता है। मतलब ये बाष्प थी वो पानी में चेंज होकर के आ जाती है। मतलब बात ये है कि बेटा पानी था, पानी को हमने क्या काम करा, हीटेड किया, इसको हीटेड किया तो ये बाष्प में चेंज हो गया। क्या में चेंज हो गया, ये बाष्प में चेंज हो गया, ठीक है। लेकिन बताओ क्या ये बाष्प तुरंत ही पानी बन जाएगी? हाँ, थोड़ा सा समय लगेगा, ये पानी पहले बाष्प बनेगा फिर बाष्प से पानी बनेगा, लेकिन हाँ हल्का सा पानी बन सकता है, जैसे बाष्प है और हल्का सा ये पानी बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद हम इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे रिएक्टेंट, और इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे हम प्रोडक्ट, ठीक है। ये रिएक्टेंट है और ये क्या है, प्रोडक्ट है। इसको जो रिएक्शन होती है इसको बोलते हैं रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन, मतलब अग्र अभिक्रिया। जो ऊपर ये तीर हमने बनाया है इसको बोलते हैं अग्र अभिक्रिया का वेग। ये क्या है बेटा, अग्र अभिक्रिया का वेग या रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन, ठीक है। और ये क्या है, ये पश्च अभिक्रिया प्रारंभ हुई है, पूरी नहीं हुई है। अब क्या है बेटा, अब जैसे टाइम बीतता है, टाइम के साथ तो क्या होता है, ये बाष्प बनती है, ये बाष्प बनती है, और बाष्प जब ज़्यादा बन जाती है तब ये ज़्यादा पानी में चेंज होती है, ठीक है बेटा। यहाँ पे क्या है, पानी है, पानी है, ठीक है। उसके बाद हल्के से जब समय बीतता है फिर इस तरीके से ये रिएक्शन जो है इस तरीके से बढ़ती जाती है, इस तरीके से। और एक समय ऐसा आता है दोनों के वेग बराबर हो जाते हैं, R F equal to R B हो जाता है, ठीक है बेटा। ये क्या था, आर बी। आर एफ क्या है, रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन, ठीक है, मतलब अग्र अभिक्रिया का दर, अभिक्रिया की दर या अभिक्रिया का वेग, ठीक है बेटा। आर एफ क्या है, आर एफ मतलब होता है rate of, rate of forward reaction, ठीक है, रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन होता है आर एफ का मतलब। और आर बी का मतलब क्या है बेटा, इसका मतलब होता है rate of backward बैकवर्ड रिएक्शन मतलब अग्र अभिक्रिया का वेग और पश्च अभिक्रिया का वेग, ठीक है, ये है इनके मतलब। तो एक समय ऐसा आता है कि यहाँ पे लिखते हैं हम पानी और यहाँ पे हम क्या लिखते हैं बेटा, यहाँ पे लिखते हैं हम बाष्प। एक समय ऐसा आता है कि पानी आधा रह जाता है, मतलब एक लीटर पानी हमने बर्तन में रखा था तो आधा लीटर पानी रह जाता है और आधा लीटर उड़ जाता है, ठीक है, मतलब बराबर यहाँ मात्राएं हो जाती हैं और ये रिएक्शन गतिक अवस्था में रहती है, ऐसा नहीं रुक जाता है। इतनी तेज़ हम खौला रहे हैं कि आधा पानी रह रहा है और बाष्प जैसी उड़ रही है आधी नीचे आ रही है, उड़ रही है, जैसे बाष्प ऊपर उड़ी तुरंत वो पानी में चेंज हुई, फिर पानी नीचे ऊपर गया, फिर पानी में चेंज हुआ, मतलब समझ पा रहे हैं आप। बात यह है बेटा कि वह समय जहाँ पर पानी बाष्प में और बाष्प पानी में बराबर स्पीड से बराबर मात्रा में चेंज हो, वो समय साम्यावस्था कहलाती है, ठीक है। वह अभिक्रिया की वह समय या वह अवस्था, अभिक्रिया की वह अवस्था जिसमें अग्र अभिक्रिया का वेग और पश्च अभिक्रिया का वेग बराबर होता है, साम्य अवस्था कहलाती है। समझ में आया बेटा आप लोगों के लिए? ठीक है, तो ये तो मैंने सिर्फ समझाने के लिए लिखा था, इसको मिटा देता हूँ और मैं अब आपके लिए कैसे कॉपी में लिखना है वो बताता हूँ आपके लिए बेटा, ठीक है। देखो कोई रिएक्टेंट है, ये रिएक्टेंट है, रिएक्टेंट से क्या बनता है, प्रोडक्ट बनता है, ठीक है, और फिर प्रोडक्ट से अगर रिएक्टेंट बनता है और इनकी अगर स्पीड बराबर हो जाती है, मतलब रेट बराबर होता है, R F equal to R B हो जाता है, अगर R F equal to R B हो जाता है तब इस अवस्था को हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं बेटा, साम्य अवस्था कहते हैं, ठीक है। तो लिखेंगे अभिक्रिया की वह गतिक अवस्था, ठीक है, वह गतिक अवस्था, ठीक है बेटा, किसी उत्क्रमणीय की, या लिख सकते हो पूरा, किसी उत्क्रमणीय अभिक्रिया की, किसी उत्क्रमणीय, किसी उत्क्रमणीय अभिक्रिया की, किसी उत्क्रमणीय अभिक्रिया की वह अवस्था, वह अवस्था जिसमें, जिसमें अग्र अभिक्रिया का वेग, जिसमें अग्र अभिक्रिया, जिसमें अग्र अभिक्रिया का वेग आर एफ, ठीक है, जिसमें अग्र अभिक्रिया का वेग और पश्च अभिक्रिया का वेग, पश्च अभिक्रिया का वेग आर बी बराबर हो जाता है, बराबर हो जाता है, क्या कहलाती है बेटा ये? ये कहलाती है साम्य अवस्था कहलाती है, साम्य अवस्था कहलाती है। ठीक है, अभिक्रिया की वह अवस्था या वह गतिक अवस्था कहो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, अभिक्रिया की वह गतिक अवस्था जिसमें अग्र अभिक्रिया का वेग और पश्च अभिक्रिया का वेग समान हो जाता है, साम्य अवस्था कहलाती है। गतिक अवस्था क्यों कहा? क्योंकि साम्य अवस्था के समय अभिक्रिया रुकती नहीं है, अभिक्रिया बराबर स्पीड से चलती रहती है। जितनी तेजी से रिएक्ट, जितनी तेजी से प्रोडक्ट बनता है, प्रोडक्ट से भी रिएक्टेंट उतनी ही तेजी से बनता है। तो उस समय बस उस समय को या उस अवस्था को हम कहते हैं, उस अवस्था को क्या कहते हैं बेटा? अभिक्रिया की उस अवस्था को हम कहते हैं साम्य अवस्था। ठीक है, मुझे उम्मीद है बिल्कुल अच्छे से आप लोगों को क्लियर हो चुका होगा, इसमें कुछ और ज़्यादा समझाने वाली बात नहीं है। खैर, हम आ, जो साम्य अवस्था होती है, रासायनिक की, रासायनिक अभिक्रिया की साम्य अवस्था होती है, उसकी हम कुछ विशेषताओं के बारे में बात कर लेते हैं। ठीक है बेटा, तो साम्य अवस्था की कुछ विशेषताएं, तो साम्य अवस्था की कुछ ये लिख लीजिए आप, मैं हेडिंग डलवाता हूँ विशेषताएं, और फिर हम विशेषताओं पर चर्चा करेंगे। ठीक है, तो देखो हमें ढंग से पढ़ना है इस चैप्टर का, तो हमें सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से पढ़ना होगा। तो विशेषताएं हेडिंग डाल देता हूं मैं, सिर्फ विशेषताएं। किसकी विशेषताएं हैं ये? किसी अभिक्रिया के साम्य अवस्था की विशेषताएं। ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ equilibrium state. तो सबसे पहली बात तो यही है कि जो ये अभिक्रिया है, ये अभिक्रिया है, ये अभिक्रिया की वह अवस्था है जिसमें अभिक्रिया रुकती नहीं है, अर्थात गतिक अवस्था में होती है। ठीक है, तो साम्य अवस्था गतिक होती है, अर्थात रिएक्शन रुकती नहीं है, बल्कि ये अग्र दिशा में और पश्च दिशा में समान वेग से चलती है। ठीक है, साम्यावस्था, ठीक है बेटा, साम्यावस्था, साम्य अवस्था गतिक होती है, गतिक होती है, अर्थात, अर्थात इस अवस्था में, इस अवस्था में अभिक्रिया रुकती नहीं है, अर्थात इस अवस्था में अभिक्रिया रुकती नहीं है, रुकती नहीं है, बल्कि बल्कि दोनों दिशाओं में, बल्कि दोनों दिशाओं में, बल्कि दोनों दिशाओं में समान वेग से या समान दर से चलती है। दिशाओं में समान दर से कह लो बेटा या वेग से कह लो, ठीक है, समान वेग से चलती है, ठीक है। अर्थात हम कह सकते हैं, अर्थात साम्यावस्था पर, साम्यावस्था पर, अर्थात साम्यावस्था पर आर एफ इक्वल टू क्या के होता है, आर वी के होता है। Rate of forward reaction equal to rate of backward reaction, ठीक है। जैसे कि हम अगर बात करें साम्य अवस्था की, अगर ताप समान रखें तो साम्य अवस्था पर किसी अभिक्रिया के जो भी गुण होते हैं वो बदलते नहीं हैं, वो एक जैसे रहते हैं। जैसे रेड कलर है, मान लीजिए साम्य अवस्था पर कोई अभिक्रिया रेड कलर की है, तो अगर हम अभिक्रिया का ताप नियत रखते हैं और अभिक्रिया साम्य अवस्था पे है तो रेड कलर की ही रहेगी। ऐसा नहीं है कि समय के साथ कलर चेंज आएगा। अर्थात कोई भी दिखने वाला गुण, कोई भी दृश्य गुण साम्य अवस्था पर बदलता नहीं है। जैसे ना उसका रंग बदलता है, ना उसकी सांद्रता बदलती है, और ना उसका घनत्व बदलता है, ना उसका कुछ, अ, दाब बदलता है। ठीक है बेटा, समझ में आया? तो नियत ताप पर, नियत मतलब फिक्स ताप पर, ठीक है, नियत ताप पर, नियत ताप पर, नियत ताप पर अभिक्रिया के दृश्य गुण, दृश्य मतलब दिखने वाले, नियत ताप पर अभिक्रिया के दृश्य गुण, नियत ताप पर अभिक्रिया के दृश्य गुण परिवर्तित नहीं होते हैं, परिवर्तित नहीं होते हैं। देखो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एक एक लाइन पे बनता है। जैसे कहता है एक अभिक्रिया साम्य अवस्था में है तो उसका रंग, जैसे एक अभिक्रिया साम्य अवस्था में है, नियत ताप पर एक अभिक्रिया साम्य अवस्था में है तो उसका रंग, उस समय उसका रंग लाल है, तो कुछ समय पश्चात उसका रंग नीला हो जाएगा, पीला हो जाएगा, बदल जाएगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा। इस टाइप से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं। ठीक है बेटा, तो नियत ताप पर अभिक्रिया के दृश्य गुण परिवर्तित नहीं होते हैं। जैसे कौन-कौन से गुण परिवर्तित नहीं होते हैं बेटा? जैसे रंग, सांद्रता, घनत्व, दाब आदि। ये रंग जो हैं, ये चीज़ें जो हैं वो बिल्कुल नहीं बदलती हैं साम्य अवस्था पर। ठीक है, और साम्य अवस्था किसी भी दिशा से प्राप्त की जा सकती है, चाहे बैकवर्ड दिशा हो चाहे फॉरवर्ड दिशा हो, मतलब अग्र अभिक्रिया की दिशा हो चाहे पश्चिम अभिक्रिया की दिशा हो, साम्य अवस्था हम किसी भी दिशा से प्राप्त कर सकते हैं। साम्य अवस्था किसी भी दिशा से प्राप्त की जा सकती है, की जा सकती है। जैसे ऐसा नहीं है कि रिएक्टेंट से प्रोडक्ट ही बने तभी साम्य होगा, प्रोडक्ट से रिएक्टेंट बनते समय भी साम्य अवस्था आ सकती है। ठीक है, चलो और मैं आपको बता दूं, जो साम्य अवस्था होती है ये सिर्फ बंद बर्तनों में ही संभव है, सिर्फ बंद बर्तनों में ही होती है। अर्थात साम्य अवस्था तभी संभव है कि निकाय से अर्थात अभिक्रिया से कोई भी कण बाहर नहीं जाना चाहिए। ठीक है, देखो अभिक्रिया जैसे मैं कहता हूँ रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बन गया, ये इतनी स्पीड से बन गया, ये इतनी स्पीड से बन गया, इसका मतलब ये इतनी है कि रिएक्टेंट यहाँ से भाग के प्रोडक्ट के बाद, मतलब कहीं अभिक्रिया की स्पीड का मतलब यहाँ से भाग करके तुम्हारे घर पहुँच जाएगी अभिक्रिया, ऐसे थोड़ी बड़ा होती बर्तन में ही है। ठीक है, अभिक्रिया की जो परिवर्तन का टाइमिंग होता है, अगर परिवर्तन जल्दा हो, जल्दी होता है किसी पदार्थ में तो हम कहते हैं कि अभिक्रिया की स्पीड तेज है। ठीक है, अभिक्रिया का वेग तेज है। समझ में आ रहा है? तो जो साम्य अवस्था होती है, किसी अभिक्रिया की साम्य अवस्था बंद पात्र में या बंद निकाय में या बंद बर्तन में ही संभव है, अर्थात निकाय से एक भी घटक दूर नहीं होना चाहिए या बाहर नहीं जाना चाहिए। ठीक है बेटा, देखेंगे साम्य अवस्था, साम्य अवस्था बंद बर्तन या बंद निकाय कह सकते हो बेटा। ठीक है, साम्य अवस्था बंद बर्तन, बंद बर्तन में ही होना संभव है, संभव है। अर्थात, अर्थात निकाय से एक भी घटक कण बाहर नहीं जाना चाहिए, अर्थात निकाय से एक भी घटक कण बाहर नहीं जाना चाहिए, नहीं जाना चाहिए। ठीक है, समझ में आ रहा है बेटा? अब आपके मन में क्वेश्चन आता होगा कि सर जी अगर अभिक्रिया साम्य अवस्था में है तो उस समय अगर उसमें हम उत्प्रेरक डाल दें तो अभिक्रिया के वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा, अभिक्रिया के साम्य अवस्था पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो बेटा मैं बताऊं, अगर किसी अभिक्रिया में उत्प्रेरक डाल देते हैं तो अभिक्रिया का वेग तो बढ़ जाएगा, लेकिन उसकी साम्य अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। वेग दोनों साइड से बढ़ेगा, अग्र अभिक्रिया का वेग भी बढ़ेगा और पश्च अभिक्रिया का वेग भी बढ़ेगा। ठीक है, अब कहोगे सर जी कैटलिस्ट क्या होते हैं, उत्प्रेरक क्या होते हैं? बेटा उत्प्रेरक ऐसे पदार्थ होते हैं जो अभिक्रिया के वेग को परिवर्तित करते हैं, अभिक्रिया के वेग को या तो कम करते हैं या ज़्यादा करते हैं। जैसे कोई अभिक्रिया साम्य अवस्था में है, ठीक है, कोई अभिक्रिया साम्य अवस्था में है और आप उसमें उत्प्रेरक डाल देते हैं, अभिक्रिया का वेग बढ़ता है अग्र अभिक्रिया का वेग बढ़ता है और पश्च अभिक्रिया का वेग भी बढ़ता है, ठीक है, लेकिन साम्यावस्था डिस्टर्ब नहीं होती है, साम्यावस्था हमारी बनी रहती है, ठीक है। तो ये पॉइंट भी लिख लेंगे बेटा। उत्प्रेरक की उपस्थिति से, उत्प्रेरक, उत्प्रेरक की उपस्थिति से, उत्प्रेरक की उपस्थिति से, उत्प्रेरक की उपस्थिति से साम्य अवस्था प्रभावित नहीं होती है। साम्य अवस्था, साम्य अवस्था प्रभावित नहीं होती है, नहीं होती है। साम्य अवस्था पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है, किंतु साम्य अवस्था तीव्रता से प्राप्त होती है। किंतु, किंतु साम्य अवस्था, किंतु साम्य अवस्था तीव्रता से प्राप्त होती है, ठीक है, क्योंकि अग्र अभिक्रिया का वेग और पश्च अभिक्रिया का वेग दोनों का बढ़ जाता है, इसलिए साम्य अवस्था जो है वो तेजी से प्राप्त होती है। लेकिन आप सोचो साम्य अवस्था गड़बड़ा जाएगी, साम्य अवस्था नहीं गड़बड़ाती है, ठीक है। तो बेटा नेक्स्ट लेक्चर में हम देखने वाले हैं law of, law of mass action, ठीक है, द्रव अनुपातिक क्रिया का नियम देखने वाले हैं और एक्टिव मास क्या होता है ये देखने वाले हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ देखने वाले हैं कुछ, ठीक है, जहाँ से आपके क्वेश्चन बहुत सारे कंपटीशन बनते हैं। ये तो खैर जनरल छोटी सी जानकारी थी, तो वीडियो अच्छी कर दीजिए लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।